101 बीमारियों को दूर भगाएगा ऐसा है ये अचार। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इम्यूनिटी बूस्टर अचार की रेसिपी। विंटर स्पेशल अचार है ये है यहाँ पर आंवले का अचार, जो कि बहुत ही सॉफ्ट बना है। हमने अभी सिर्फ़ पाँच मिनट पहले इसको बनाकर रेडी किया है, फिर भी आप देख सकते हैं ये खाने लायक बिल्कुल तैयार हो गया है। यानी कि इंस्टेंट amla ka achar है, जिसको कि हम हरी मिर्च मिलाकर बनाएँगे। इंस्टेंटली बनेगा, तुरंत बनेगा और साथ ही बहुत टेस्टी भी बनेगा। और इसकी खास बात यह भी है कि आप इसको एक बार बना लीजिए, आप इसको सालों तक स्टोर कर सकते हैं। बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है, पर बहुत ही ज़्यादा नया है। तो कैसे बना सकते हैं इस अचार को, आइए रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो बिना धूप के इंस्टेंट amle ka achar बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिए हैं 500 ग्राम के करीब आंवले। इसको मैंने पहले से पानी में डालकर रखा है ताकि इनका कलर चेंज ना हो, ये काले ना पड़े और साथ ही इसमें दाग बहुत जल्दी पड़ते हैं, तो इसके लिए पानी में डालकर रखें। यहाँ पर हमने लिए लगभग 150 से 200 ग्राम के करीब हरी मिर्च और इसको मैंने पहले से धो लिया था। धोने के बाद में इसकी डंडी को मैंने हटा दिया और इसको इस तरह से कपड़े से हम अच्छे से पोंछ लेंगे। तो सारा ही हरी मिर्च का पानी ना अच्छे से हम सुखा देंगे, इसके ऊपर बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। और ये देखिए इस तरह से लंबाई में हमें हरी मिर्च को कट कर देना है। तो सारी हरी मिर्च को इसी तरह से काट कर आप रेडी कर लीजिएगा। तो चलिए अब आंवले के साथ हमें क्या करना है, आंवले के साथ हमें ये करना है कि आंवले को अब हमें यहाँ पर बॉईल करना है। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर के करीब पानी रख दिया है और इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच के करीब नमक और आधी चम्मच हल्दी डाल देंगे। पानी जब हल्का सा उबलने लगेगा ना, तो इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे आंवले। तो सारे आंवले हम इसमें इस तरह से एक एक करके डाल देते हैं और इसके बाद में फ्लेम को हम कर देंगे medium high. Medium high flame पर इनको आप उबलने दीजिए पाँच से सात मिनट तक। जब ये हल्के से सॉफ्ट होने लगेंगे ना, बस इतना ही हमें इसको यहाँ पर पकाना है। तो आपको इसको इतना नहीं पकाना है कि ये आंवला एकदम फट जाए, उस स्टेज तक आपको नहीं लाना है, बस हल्का सा इसको हमें सॉफ्ट करना है। तो आप हाथों से दबाकर देखिएगा, अगर हाथों के दबाने से ना ये हल्का सा दब रहा है, इसका मतलब आपका आंवला बिल्कुल करेक्ट पक चुका है। ये देखिए इस तरह से हाथों से आप प्रेस करोगे ना, हल्का हल्का सा ये दबने लगेगा, इसका मतलब ये रेडी हो चुका है, इसको हमने सॉफ्ट कर लिया है। तो बस अब आप गैस को बंद कर दें और इसके बाद में इसको हम इसका पानी अलग कर देंगे, आंवलों को अलग छान कर निकाल देंगे। और जो पानी बचेगा ना, जो हल्दी वाला पानी नमक के साथ बचेगा, उसको आप किसी भी दाल या सब्जी में भी यूज कर सकते हैं, तो बहुत फायदेमंद पानी है। तो उसको आपको फेंकना नहीं है, दाल सब्जी बनाने में आराम से यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आप कोई बिरयानी बना रहे हैं, कोई पुलाव बना रहे हैं, तो उसमें भी आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए आंवले हमारे तैयार हैं। अब इनको हम ठंडा होने के लिए इस तरह से छोड़ देंगे। जब ये पूरी तरह ठंडे हो जाएँगे ना, इसके बाद में हम इनकी कलियों को अलग करेंगे।
तो आंवले को हमने तैयार कर लिया है, आंवले ठंडे हो रहे हैं, इसी बीच हम इसके लिए मसाला भी पीस कर तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अचार को बनाने के लिए हमें चाहिए होगी राई। राई या सरसों में से कोई भी आप ले सकते हैं। और छोटी वाली यहाँ पर मैंने राई ली है, इसको हम मिक्सी में पीस कर इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। और इसके लिए हमें लगभग दो टेबल स्पून के करीब, यानी कि चार चम्मच के करीब राई के पाउडर की ज़रूरत होगी। राई का पाउडर तैयार है, पीस लिया है हमने। अब यहाँ पर हमारे आंवले भी ठंडे हो चुके हैं तो इनकी भी फांके कुछ इस तरह से हम अलग कर देंगे। तो नाइफ की हेल्प से सारी की सारी फांके मैं अलग कर रही हूँ। तो अगर आप आंवलों को थोड़ा ज़्यादा उबाल लेंगे ना तो उस केस में क्या होता है कि आंवला खुद ही गुठली को छोड़ देता है तो आपकी फांके जल्दी निकल आएँगी। पर मुझे यहाँ पर अचार को ना बहुत ज़्यादा गलाना नहीं था। बहुत ज़्यादा जब सॉफ्ट हो जाती है ना, जो अचार आंवला बहुत सॉफ्ट अगर हो जाता है ना, तब भी खाने में मज़ा नहीं आता। आपको फील ही नहीं होगा। जैसे दांतों में जब आप उसको कट करोगे ना, आपको फील नहीं होगा कि आप आंवला खा रहे हो। थोड़ा सा बाइट आता है ना अचार में तो ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि मैं हर सीज़न में बनाती रहती हूँ तो मुझे थोड़ा सा एक्सपीरियंस है, उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। फिर आपकी चॉइस है, आपकी मर्जी है, आप जिस हिसाब से खाते हो, आपके घर में जिस हिसाब से पसंद हो उस हिसाब से आप बना लीजिए। क्योंकि देखिए अभी तो ये हल्का कच्चा हम इसको रखेंगे ही, और इसके बाद में जैसे जैसे ये अचार तैयार होगा, जैसे चार से पाँच दिन आप जब इसको छोड़ेंगे तो धीरे धीरे ये खुद ही पकता जाएगा, तो और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। इसलिए स्टार्टिंग में इसको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ना करें। अब देखिए इसमें हरी मिर्च को काट कर भी मैं सारी की सारी डाल देती हूँ। हरी मिर्च भी मैंने डाल दी है, दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में हम इसमें मसाले और नमक डालना शुरू करेंगे। तो हरी मिर्च अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून के करीब राई का पाउडर। एक टेबल स्पून मैंने डाल दिया था, दूसरा टेबल स्पून मैंने डाल दिया है अब। लगभग चार चम्मच के करीब है, चम्मच के हिसाब से देखेंगे तो। और ये देखिए लगभग दो चम्मच यानी कि एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पर सौंफ का पाउडर डाला है, भुनी हुई सौंफ का पाउडर मैंने डाला है और आधी चम्मच मैंने मेथी दाने का पाउडर डाल दिया। मेथी दाने को भी मैंने पहले से भून कर पीस कर रखा था, उसका पाउडर डाला है। दो टेबलस्पून यानी कि चार चम्मच के करीब नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप इस रेसिपी में काला नमक भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर नहीं डाला है। थोड़ी सी हींग का पाउडर ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब, तो इससे भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और साथ ही इसमें जाएगा हाफ टी स्पून के करीब हल्दी। हल्दी का पाउडर भी डालना बहुत ज़रूरी है, इससे भी बहुत अच्छा कलर आता है। तो पहले ही हमने नमक डालकर और हल्दी डालकर उबाला था आंवले को, पर फिर भी ऊपर से जब हम इसमें डालेंगे ना हल्दी तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा, कलर भी बहुत अच्छा आएगा। साथ ही हमारे अचार को लंबे समय तक टिकाए रखने में हेल्प करता है, कलर भी अच्छा देता है और इससे हमारा अचार जल्दी खराब भी नहीं होता। तो देखिए अब इसमें हमने डाल दिया है यहाँ पर सरसों का तेल। सरसों का तेल पहले मैंने थोड़ा सा डाला है, लगभग दो टेबलस्पून के करीब डाला, अच्छे से मिक्स कर लिया। और आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको तेल कितना डालना है वो मैं आपको अंदाज बता रही हूँ। तेल आपको इतना डालना है कि आपका जो अचार है ना बिल्कुल सूखा सूखा ना लगे। थोड़ा जब आपको लगे ना कि शाइन आ गई है अचार में और थोड़ा सा ना गीला गीला हो गया है, बस इतना ही हमें तेल इसमें डालना है, बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है।
तो ये देखिए मैंने डाल दिया है इस तरह से, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको ज़रूरत लगे तो बाद में तेल आप कभी भी मिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कच्चा तेल डाला है, ठंडा तेल डाला है, सरसों का तेल है वही आपको डालना है, और कोई तेल नहीं डालना है। ना ही हमें तेल को गर्म करना है, ना ही हमें इस अचार को धूप दिखानी है। अब इसको ढककर आप छोड़ दीजिएगा इस तरह से दो घंटे के लिए, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला है तो ये बहुत जल्दी पानी को छोड़ेगा। दो घंटे हो चुके हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ मिक्स करके। ये देखिए इसने हल्का सा पानी को भी छोड़ा है, अचार का कलर भी चेंज हो चुका है। आप इसमें एक चीज़ और डाल सकते हैं, मैं आपको बताती हूँ। आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, कलर भी अच्छा आ जाएगा और थोड़ा सा तीखापन और भी बढ़ जाता है। तो आप चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और मैंने इस स्टार्टिंग में आपको इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि हमने हरी मिर्च का यूज़ भी किया है तो अचार तो वैसे ही तीखा हो जाता है। पर बहुत सारे लोग आप में से पूछते हैं कि आपने इसमें लाल मिर्च का पाउडर क्यों नहीं डाला, तो मैं ऑप्शनल फॉर्म में आपको दिखा रही हूँ कि आप इसमें चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो कलर भी अच्छा आ जाएगा अचार का और थोड़ा सा चटपटा भी, स्पाइसी भी हो जाता है ये अचार। तो ये देखिए हमारा आंवला हरी मिर्च का अचार बनकर बिल्कुल तैयार है। हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली है, आप बिना हरी मिर्च के भी बना सकते हैं। तो आंवले का बहुत ही टेस्टी इम्यूनिटी बूस्टर अचार बनकर बिल्कुल तैयार है, जो कि विटामिन सी से बिल्कुल भरा हुआ है। आप इसको सर्दियों के मौसम में ना तीन से चार टुकड़े रोज खा लीजिए, आप देखिएगा आपकी जो स्किन है, आपके बाल हैं, बहुत ही ज़्यादा लस्ट्रस हो जाएंगे, शाइनी हो जाएंगे और हर कोई पूछेगा आपकी खूबसूरती का राज। तो देखिए इस तरह से आप इसको जार में भरकर रख दीजिए, हल्का सा दबा दीजिए, ऊपर से आपको तेल भर देना है। अगर आप इसको बहुत ही लंबे समय तक स्टोर करना चाहते हैं तो छह महीने के लिए, एक साल के लिए इस तरह से स्टोर करना चाहते हैं तो ऊपर आप इसके तेल भर दीजिएगा। अच्छे से अचार डूब जाए पूरा की पूरा तेल में, इतना तेल आपको भरना है। तो इस इन बातों का ध्यान रखना है। इस तरह से अचार बनाएंगे तो आपका अचार काफी लंबे समय तक चलेगा, खराब नहीं होगा, सालों साल चलता रहेगा। और इस तरह से अचार आप घर में बनाकर ज़रूर देखिएगा और इसके बाद में खाने के बाद, बनाने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you, bye bye.